जय बोलो देवादिदेव एक हजार आठ श्री भगवान महावीर स्वामी की
जय जय जय।
अहिंसा परमो धर्म की
जय जय जय।
परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की।
जी महाराज की जय जय जय। परम पूज्य Muni Shri Praman Sagar Ji महाराज की जय जय जय।
धरती में बीज बोते हैं, वो अंकुरित होता है, पल्लवित पुष्पित होकर विशाल वृक्ष का रूप धारण करता है। इसमें फूल और फल लगते हैं, तब कहीं जाकर बीज सार्थक हो पाता है। बीज की सार्थकता वृक्ष के रूप में विकसित विकसित होकर पुनः फलवान बनने में है। वही बीज यदि किसी चट्टान पर पड़ जाए तो हवा पानी में सड़ गल कर नष्ट भ्रष्ट हो जाता है। हमारा जीवन भी एक बीज की भांति है। यदि इसे हमने धर्म की धरा में बो दिया तो ये उत्तम फल प्रदान करता है, और धर्माश्रय के अभाव में वह संसार के हवा से नष्ट भ्रष्ट हो जाता है। हमें ये दुर्लभ मनुष्य जीवन मिला है। इस जीवन बीज को सुरक्षित रखने की ज़रूरत है, संरक्षित रखने की ज़रूरत है। हर मनुष्य को हर पल एक बात का स्मरण रखना चाहिए कि मुझे ये जो जीवन मिला है यह अमूल्य है। दुनिया की कितनी भी मूल्यवान वस्तु क्यों ना हो, उसका मूल्यांकन हो सकता है, कुछ मूल्य दे करके खरीदा बेचा जा सकता है, लेकिन जीवन अमूल्य है। जिस दिन इस अमूल्य जीवन का मूल्य समझेंगे, हमारे जीवन की दिशा और दशा सब बदल जाएगी। विडंबना ये है कि लोग सब का मूल्यांकन करते हैं सिवाय अपने जीवन का। हम मूल्यवान जीवन के मूल्य को समझें और इसे सार्थक बनाने का प्रयत्न करें। तुम्हारे पास कीमती बीज हो और उसे यूँ ही छोड़ दोगे तो एक दिन उसमें घुन लगेगा, विनष्ट हो जाएगा। लेकिन उस बीज को बोओगे तो वो कई गुना फलेगा। हमें देखना है कि हम अपने जीवन के इस बीज को किधर ले जा रहे हैं।
इसे बोकर फलवान बनाने में लगे हैं या विनष्ट करने में लगे हैं? एक दिन हमारी आपकी सबकी जीवन की कहानी पूरी हो जाएगी। कुछ पल के लिए अपनी आंखें बंद करें और सोचें कि अगर मैं चला जाऊं इस दुनिया से तो मेरे साथ क्या होगा। थोड़ा सोचो, एक पल के लिए सब लोग आंखें बंद करो और थोड़ी कल्पना कर लो कि ये सांस मेरी आखिरी सांस हो गई, अब मेरे प्राण निकल गए, अब इस घड़ी मेरे प्राण जाते हैं तो मैं सुकून भरा एहसास लेकर इस दुनिया से जाऊंगा या मन में अफसोस से भर कर। संभवतः यही जवाब आएगा कि अफसोस ही हाथ में है। संत कहते हैं अगर तुम इस जीवन को जिए हो और अफसोस लेकर जा रहे हो तो जीवन को व्यर्थ किया, और जीवन को पाकर जिए हो और अच्छा एहसास लेकर जा रहे हो तो जीवन सार्थक है। चार शब्दों की बात आज आप सबसे करूंगा: अर्थ, व्यर्थ, अनर्थ और परमार्थ। चारों शब्द आपके जाने पहचाने हैं, लेकिन इसके अर्थ को मेरे संदर्भ में देखने की कोशिश कीजिए। अर्थ, व्यर्थ, अनर्थ और परमार्थ। अर्थ किसी चीज के प्रयोजन की पूर्णता का नाम अर्थ है। प्रयोजन को समाप्त कर देना व्यर्थ है, प्रयोजन के विरुद्ध कर देना अनर्थ है, और प्रयोजन को और अधिक पुरस्कृत कर देना परमार्थ है। है ना? गाय से दूध दुहा, दूध का दूह लेना अर्थ है, क्योंकि दुग्ध का दोहन न हो तो न गाय को लाभ होगा न हमें होगा। लेकिन दुहे हुए दूध को हमने यूं ही रखा और वो दूध फट गया, ये व्यर्थ चला गया। लेकिन कोई व्यक्ति दूध पाए और उस दूध को धरती पे ढोल दे तो अनर्थ है। लेकिन उसी दूध को दूह कर, दही जमा कर, मंथन करके नवनीत निकाले और घृत बना ले, ये परमार्थ है। दूध से घी निकालना परमार्थ है। हम क्या कर रहे हैं? अर्थ, व्यर्थ, अनर्थ और परमार्थ चारों स्थितियां हैं। अपने जीवन के साथ देखें, मेरे जीवन का जो मूलभूत प्रयोजन है उसकी तरफ मेरी दृष्टि है या नहीं।
अगर मैंने जीवन के अर्थ को समझा है, अर्थ को पहचाना, उसे संभालने की कोशिश की है, तो समझो ठीक है, कुछ अर्थ है। और यदि हमने जीवन को यूँ ही खींच तान के गुजार दिया तो व्यर्थ है। जीवन जीना बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, जीवन का रस लेते हुए जीना ही महत्वपूर्ण है। जीवन तो पशु पक्षियों के पास भी है, हमारे तुम्हारे पास भी है। उनके और हमारे जीवन में अंतर क्या होगा? बस जी लिए हो गया। बहुत पहले दो पंक्तियां किसी की पड़ी थी, इस जहां में न जाने क्या कारनामे कर गए, बीए किया, एमए किया, नौकर हुए, पेंशन मिली और मर गए। और क्या है इस जिंदगी का, क्या है जीवन? एक दिन समाप्त। हमारे हाथ में हासिल क्या हुआ? और वह भी तब जब हम बहुत कुछ हासिल कर सकते थे। तो पहले अर्थ को समझो। जीवन बहुत मूल्यवान है, इसके अर्थ को समझकर चले, इसे व्यर्थ न जाने दें। व्यर्थ यानी बेकार, है ना। आज के युग में तो जो व्यर्थ है उससे भी अर्थ निकाल लिया जाता है वेस्ट मैनेजमेंट के माध्यम से, है ना। तुम्हारे घर के कूड़ा कचरा से भी कुछ ना कुछ काम का, काम की चीज़ तैयार की जाती है, बिजली बनाई जा रही है। वेस्ट मैनेजमेंट का एक बहुत बड़ा धंधा लोगों ने बना रखा है, रिसाइकलिंग हो रही है। बाकी चीज़ों को व्यर्थ होने के बाद भी तुम संभालने के लिए तैयार हो, पर जीवन को व्यर्थ क्यों गंवा रहे हो, ये सोचो। मेरा जीवन कहीं व्यर्थ ना चला जाए। एक माली था, उसकी इच्छा थी कि पारिजात का फूल स्वर्ग में खिलता है, धरती में भी खिले। इस भाव से उसने अपने घर के आंगन में पारिजात का पेड़ लगाया। जी जान से उस पेड़ की सेवा में लग गया। उसकी सेवा से पेड़ बढ़ा। उसके मन में रोज होता था कि आज स्वर्ग में खिलने वाला फूल धरती में खिलेगा।
बड़ी उमंग के साथ सुबह उठता, पेड़ को देखता, लेकिन फूल नहीं खिलता, निराश हो जाता। वो तरह तरह से खाद पानी देता, पेड़ की सुरक्षा और संरक्षा में लगा रहता, लेकिन हर दिन उसे निराशा हाथ लगती। उसके इस प्रयास से उसका वनस्पति शास्त्र का ज्ञान तो विकसित हुआ, पर उस पेड़ में फूल नहीं लग पाया। यूँ दिन बीतते गए और माली बूढ़ा हो गया। दिन बीतते गए, माली बूढ़ा हो गया। एक रोज किसी संत का उधर से गुजरना हुआ। उसने अपने मन की व्यथा उनके समक्ष प्रकट की। संत ने अपने योग दृष्टि से उस पेड़ को देखा और कहा, भाई, ये पेड़ तो कभी नहीं फूलेगा, ये पेड़ कभी नहीं फूलेगा। चरणों को पकड़ लिया, गुरुदेव आखिर क्या बात हो गई, ये पेड़ क्यों नहीं फूलेगा? तो कहा, वत्स, जिस पेड़ की तू सेवा कर रहा है वो पेड़ तो बांझ है, बांझ पेड़ बढ़ सकता है पर फूल नहीं सकता। उसे घोर पश्चाताप हुआ, हाय मैंने अपना सारा जीवन एक बांझ पेड़ की सेवा में बर्बाद कर दिया, सब व्यर्थ हो गया। अब तो कुछ बचा भी नहीं था उसके पास, उम्र ढल गई थी कि फिर से प्रयास करे। बस मैं आपसे केवल इतना ही कहना चाहता हूँ, कहीं आपके भीतर ऐसा कोई माली तो नहीं है? अपने मन से पूछना। सुख के फूल खिलने चाहिए, जीवन का सार निकलना चाहिए, तब जीवन का कुछ अर्थ है, अन्यथा सब व्यर्थ है। तो सार पाने का उद्यम कीजिए। व्यर्थ के कामों में अपना समय, शक्ति और संसाधनों को लगाने की जगह उसे अर्थ देना सीखिए। जिस दिन आप जीवन के अर्थ को समझोगे, उसी दिन जीवन की दिशा बदल जाएगी। नोबल प्राइज नोबल बंधुओं के नाम से निकलता है। उस व्यक्ति के बारे में मैंने एक बार पढ़ा, वो डायनामाइट का आविष्कारक था। उसके मन में आया कि मैं इस दुनिया से जाऊंगा तो लोग पता नहीं मेरे बारे में क्या सोचेंगे। तो उसने एक प्रयोग किया और अखबारों में विज्ञप्ति प्रकाशित हो गई कि नोबल मर गया, अल्फ्रेड नोबल मर गया। अल्फ्रेड नोबल मर गया, ये समाचार लोगों में गया, पेपरों की हेडलाइन बनी, मौत का सादा सौदागर हमेशा को सो गया।
ये हेडलाइन आई, मौत का सौदागर हमेशा को सो गया। जब ये पढ़ा, सारे अखबारों की सुर्खियां थी, तो उसके मन में बड़ा पश्चाताप हुआ, मैं किस दिशा में जा रहा हूँ, इस दुनिया से जाने के बाद लोग मुझे मौत का, मौत के सौदागर के नाम से पहचानेंगे, व्यर्थ है, मुझे कुछ सार्थक करना चाहिए। और इस घटना ने उसके चित्त को मोड़ा और उसने अपनी सारी संपत्ति शांति के कार्यों में खपा दी और उसी के नाम से शांति के लिए नोबेल प्राइज शुरू हुआ। जिस दिन तुम्हें ये समझ में आ जाएगा, उस दिन तुम भी अपने जीवन की दिशा को बदल दोगे। तुम्हें खुद आकलन करना है कि मैं अर्थ में हूं या व्यर्थ में हूं। तीसरा है अनर्थ, जो और सबसे खतरनाक। जीवन को बना लेना अच्छी बात है, ना बनाकर जैसे तैसे खपा देना भी बहुत बुरी बात नहीं, लेकिन जीवन को ही बिगाड़ देना इससे बुरी बात और कुछ नहीं। जिससे स्व पर का अहित हो वो अनर्थ है। जीवन का हित साधना अर्थ है, हित न साध पाना व्यर्थ है, लेकिन स्व पर का अहित करना अनर्थ है। अपना जीवन पाए हो, क्या कर रहे हो? स्वपर के हित में है या अहित में? स्व का हित साधना अर्थ, हित न साध पाना व्यर्थ, स्वपर का अहित करना अनर्थ है, और जीवन पाकर स्वपर का हित करना परमार्थ। अर्थ से परमार्थ की ओर बढ़ना है, अनर्थ से अपने आप को बचा करके चलने का लक्ष्य होना चाहिए। ये दृष्टि और भावना जिस दिन तुम्हारे अंतरंग में जाग जाएगी, उसी दिन से तुम्हारे जीवन में एक अलग प्रकार की अनुभूतियां घटित होगी। हम लक्ष्य बनाएं जीवन को परमार्थ से जोड़ करके चलने का, तब हम कुछ अच्छा हासिल कर पाएंगे। जय बोलो परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज।
सागर जी महाराज की जय।